I think it's, it's, it's criminal that there are different standards. Um, you know, you think about um, Africa and you think about um, the issue.
जी हाँ दोस्तों, तो जुलेका मंडेला की बात तो आपने सुनी ही होगी। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि जुलेका साउथ अफ्रीका की एक राइटर है जो कि वहाँ पे सेफ्टी एम्बेसडर भी है, ट्रैफिक सेफ्टी एम्बेसडर भी है। अफ्रीका कंट्री के लोग ऐसा सोच रहे हैं कि उनकी कंट्री में जो कार मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके जो सेफ्टी स्टैंडर्ड्स हैं वो यूनिफॉर्म नहीं है, अलग-अलग तरीके से हर मैन्युफैक्चरर अपनी अपनी कार बनाता है। अगर अफ्रीका के लोग ऐसा सोच रहे हैं तो हम इंडियंस क्यों नहीं? हमारा मार्केट इतना बड़ा है फिर भी हम ये चीज़ क्यों नहीं सोच पाते कि हमारी जो कार मैन्युफैक्चरर कंपनीज़ हैं वो हमें एक सेफ़ कार बना के दे। तो दोस्तों, आपने एक कहावत तो सुनी ही होगी कि जब कभी धुआं उठता है तो कहीं ना कहीं आग ज़रूर लगी होती है। ऐसी ही आग लगी मारुति के जिगर में। तो बीते कुछ टाइम में आपने देखा ही होगा कि टाटा की नेक्सॉन को फाइव स्टार रेटिंग मिली ग्लोबल एनकैप के क्रैश टेस्ट में। ग्लोबल एनकैप के बारे में आपको बता दूं तो ये एक प्रोग्राम है जो कि जिसकी फुल फॉर्म है global new car assessment programme, जहां पे अलग-अलग कार कंपनीज अपनी कार भेजती हैं, वहां पे क्रैश टेस्ट होता है, उस हिसाब से सेफ्टी के अकॉर्डिंगली वो, अ, वहाँ पे रेटिंग मिलती है हर कार को। यहाँ पे आपने बीते दिनों देखा नेक्सॉन को फाइव स्टार रेटिंग मिली कुछ टाइम पहले, उसके बाद अब अल्ट्रोज़ फाइव स्टार रेटिंग मिली, उसके बाद महिंद्रा भी पीछे नहीं रही, उसने भी अपनी X U V three double O को फाइव स्टार रेटिंग लेके वो आए हैं। तो यहाँ पे अब हुआ यूँ कि मारुति, जो कि आप सब जानते हो कि इंडिया की number one brand manufacturing car manufacturing brand है, तो उनकी मैं कुछ कार्स की एग्जांपल लूँ तो वहाँ जब उन्होंने स्विफ्ट को वहाँ पे, अ, टेस्ट के लिए भेजा ग्लोबल एनकैप में, तो उनको सिर्फ टू स्टार मिले, यूरोपियन मॉडल को थ्री स्टार मिले, बलेनो को थ्री स्टार मिले, वो भी यूरोपियन मॉडल ही था। अगर हम बात करें वैगनआर की, इंडिया की I think second और थर्ड रैंक की कार जो कि सबसे ज़्यादा बिकने वाली कारों में के की कैटेगरी में आती है, उसको भी यहाँ पे सिर्फ दो स्टार ही मिले। तो अब यहाँ पे सिनेरियो ये है कि मारुति के जो सीनियर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं जो कि सीवी रमन, उनका ये कहना है कि वो अपनी कार्स ग्लोबल एनकैप में भेजेंगे ही नहीं क्योंकि उनकी कार्स को रेटिंग ही नहीं मिलती। भाई ये क्या बात हुई, रेटिंग नहीं मिलती इसका मतलब कुछ ना कुछ तो होगा, आपकी कार्स सेफ नहीं होंगी, आप अच्छी कार्स बनाओ, सेफ कार्स बनाओ, भेजो, रेटिंग मिलेगी।
वो कह रहे हैं कि रेटिंग नहीं मिलती तो इसका मतलब ये है कि हम आगे से अपनी कार्स आपके इस प्रोग्राम में ग्लोबल एनकैप के पास भेजेंगे ही नहीं असेसमेंट के लिए। यहाँ तक कि ग्लोबल एनकैप के जो सीईओ हैं या प्रेसिडेंट हैं डेविड वार्ड, उन्होंने भी मारुति के जो सीनियर्स हैं उनको कहा कि आप सेफ कार्स बनाने की तरफ अपना स्टेप उठाएं, आपकी कार्स को रेटिंग नहीं मिली। उन्होंने पब्लिकली ये कहा है कि आप सेफ कार्स को बनाइए। लेकिन इससे ऑपोजिट अगर हम देखें तो इंडियन कार मैन्युफैक्चरर्स ने एसआईएम के साथ मिलकर अपनी नई एक एजेंसी बनाने की वो तैयारी कर रहे हैं। एसआईएम के बारे में आपको बता दूं तो एसआईएम है society of Indian automobile manufacturers. तो ये इस सोसाइटी के साथ मिलके अब मारुति की आगे की जो प्लानिंग है वो ये है कि वो ग्लोबल एनकैप में अपनी कारें नहीं भेजेंगी, उसकी बजाय वो बनाएंगे बी एन कैप। मतलब जो था पहले global new car assessment programme वो अब होगा Bharat new car assessment programme. तो ये तो वही मतलब हो गया भाई, कचहरी भी अपनी और थाना भी अपना। तो यहाँ पे अब मारुति अपनी कार्स की असेसमेंट करेगी और वहाँ पे लग लग के आएंगे फाइव फाइव स्टार, हो सकता है पाँच में पाँच में से छः स्टार्स भी मिल जाए। तो ये तो कोई बात नहीं हुई। आप बेटर कार, सेफ कार्स बनाने की बजाय आप अपनी ही एजेंसी खोलने जा रहे हो जहां पे अपने आप अपनी कार्स को क्रैश टेस्ट करोगे, ये तो कोई बात नहीं हुई। जी हाँ दोस्तों, तो आज का मेरा मेन मोटो यही था कि आपके पास ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को मैं पहुंचाऊं और आपको बताऊं कि लोग क्या-क्या कर रहे हैं। हमारा यहाँ पे सिर्फ यही फ़र्ज़ बनता है कि हम एक स्टेप आगे होकर ऐसे लोगों को बताएं कि उनके प्रोडक्ट्स हमारे जो स्टैंडर्ड्स हैं, जो सेफ्टी है, उसके अकॉर्डिंगली फिट नहीं। तो my dear friends, आज का ये शॉर्ट सा वीडियो आपको कैसा लगा, पसंद आया तो इसको लाइक कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि आप सबको इस इम्पॉर्टेंट जो कॉन्स्पिरेसी है उसके बारे में पता चल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.